हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी कच्चा पपीता का सब्जी। ये बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। एकदम हेल्दी और टेस्टी। आप ना रोटी के साथ, चावल का साथ, पराठा का साथ, किसी का साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ही कम समय, बहुत ही कम मसाला में बन के तैयार होने वाला फ्रेंड्स। और वीडियो को फुल वॉच करिए। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। और इसके लिए चाहिए पपीता। ये कच्चा पपीता लिया मैंने, देखिए। और पपीता का जो आगे का पार्ट ना, उसको मैंने कट करके हटा दिया और इस तरीका से ना कट करेंगे। और कच्चा पपीता का सब्जी बहुत ही हेल्दी होता है और टेस्ट भी है फ्रेंड्स, और बहुत ही कम समय में बन जाएगी। और इस तरीका से आप बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो पार्ट में कट कर दिया और इस तरीका से ना आ, मैंने फिर से बीच में कट करूंगी क्योंकि मुझे ना छिलका क्लीन में थोड़ा दिक्कत होगी, तो इसलिए मैं दो पार्ट में फिर से डिवाइड कर दिया। तो इस तरीका से ना छिलका को क्लीन करेंगे, तो पिलर से नहीं तो नाइफ से किसी से भी आप क्लीन कर सकते हैं। अच्छा से ये क्लीन बहुत ही आसानी से हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, और जो ग्रीन पार्ट ना छिलका को क्लीन करेंगे, तो ये देखिए मैंने क्लीन कर दिया और ऊपर का जो व्हाइट पार्ट उसको भी हटा देंगे, नहीं तो वो पार्ट रहेगा तो थोड़ा कड़वा लग सकता है, अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए मैंने इस तरीका से हटा दिया। तो बस सारा पपीता को ऐसे ही बीच वाला पार्ट को हटा देंगे व क्लीन कर देंगे इस तरीका से फ्रेंड्स। तो ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छा से क्लीन कर दिया बस। और इसको ना कट करेंगे तो ज़्यादा मोटा व ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। मैंने दो पार्ट कर दिया फिर से। तो देखिए बीच में फिर से कट करेंगे इस तरीका से देखिए। और कैसे कट करेंगे तो ये देखिए, थोड़ा ध्यान से देखिए फ्रेंड। तो ये देखिए बस इतना ही पीस रखेंगे, इस तरीका से पीसेस करेंगे। ज़्यादा मोटा कि ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे, इस तरीका से होना चाहिए। ऐसे कट करके सारा पपीता को कट करके रेडी करेंगे। और जिसको ना पपीता खाना पसंद नहीं होता है, इस तरीके से बना के दे दीजिए, सच में और पसंद करेंगे, खाने को भी अच्छा लगेगा, बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरीका से बनाने से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा पपीता को कट करके रेडी कर दिया और एक बाउल लिया और बाउल में ना सारा पपीता को ट्रांसफर कर देंगे क्योंकि वॉश करेंगे। तो ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है, मैंने कटिंग करके रेडी कर दिया बस। इस तरीके से ना इसमें पानी डाल के अच्छा से वॉश करेंगे। और आपको ना आलू पसंद है तो आलू को भी इस साइज़ का कट करके इसमें मिला सकते, बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। तो इसको रखेंगे साइड में। तो देखिए गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया। कढ़ाई जैसे गर्म हो जाएगी ना, इसमें जाएगी ऑयल। तो ऑयल में मैंने सरसों का ऑयल लिया ढाई चम्मच करीब, और जैसे ऑयल गर्म हो जाएगी पाँच फुटन हाफ़ चम्मच करीब ऐड करेंगे। तो जैसे पाँच फुटन चटक जाएगी ना, इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो ये देखिए मैंने एक मीडियम साइज़ का ना आधा प्याज लिया और प्याज को लंबाई में कट करके लिया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीका से चला देंगे। और उसके बाद ना इसमें और ज़्यादा ना मसाला वगैरह यूज़ नहीं होता है, बहुत ही कम मसाला में ये बन जाता है, एकदम हेल्दी। तो देखिए ग्रीन चिल्ली मैंने कट करके एक डाल दिया बस। और उसके बाद इसमें आप ना सूखा मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं सूखा मिर्ची इसमें ऐड नहीं करूँगी क्योंकि सरसों मसाला इसमें ऐड करूँगी ना सरसों मसाला में तो सूखा मिर्ची जाएगी, इसलिए मैंने सूखा मिर्ची नहीं डाला। आपको तीखा चाहिए तो सूखा मिर्ची ऐड कर सकते। तो उसके बाद ना वॉश करके डाल देंगे पपैया। तो ये देखिए मैंने डाल दिया और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो नमक भी डाल दिया और उसके बाद ना अच्छा से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इस तरीके से मिक्स करके ना लीड दे के कुक होने के लिए छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो तब तक हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने लिया मिक्सी जार मिक्सी जार में डाल दिया एक चम्मच सरसों व राई तो आधा चम्मच साबुत जीरा और पाँच लहसुन का कलिया और ये देखिए दो मैंने रेड चिल्ली लिया और उसके बाद ना थोड़ा पानी ऐड करेंगे और मिक्सी चलाएँगे। तो मैंने ना एक चीज़ भूल गई थी, अदरक। तो ये देखिए अभी मैंने अदरक डाल दिया और अच्छा से मिक्सी चला के ना स्मूथ पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गया, पाँच से अभी दस मिनट हो गया, बीच में मैंने चेक किया था। तो ये देखिए फ्राई हो गया हल्का। तो ये देखिए इसमें अभी मसाला पाउडर ऐड करेंगे। तो मसाला पाउडर में बहुत सिंपल, तो ये देखिए हल्दी पाउडर ऐड कर दिया और उसके बाद ये इसमें जाएगी कश्मीरी वाला रेड चिल्ली पाउडर ऐड किया। आप ना तीखा मिर्ची पाउडर ऐड कर सकते और थोड़ा सा मैंने धनिया धनिया पाउडर ऐड कर दिया बस। और उसके बाद अच्छा से मिक्स करेंगे एक मिनट तक। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी बनता है, ज़्यादा मसाला बिल्कुल भी नहीं लगेगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने दो मीडियम साइज़ का पूरा लाल वाला टमाटर को बड़ा साइज़ में कट करके डाल दिया। बहुत ही सिंपल रेसिपी। तो बस टमाटो डालने के बाद अच्छा से मिक्स करेंगे और फिर से ना लीड दे के पाँच मिनट के लिए अभी बिल्कुल लो कर देंगे फ्लेम को और छोड़ देंगे लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए लो फ्लेम में पाँच मिनट तक मैंने कुक किया और ये देखिए पाँच मिनट बाद और अच्छा से भुनाई हो चुका है। तो देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो अभी डालेंगे सरसों मसाला, जो मसाला तैयार करके रखा है ना वही वाला मसाला ऐड करेंगे। तो मैं पूरा मसाला नहीं डालूँगी, इसमें तीन चम्मच करीब ऐड करूँगी। ज़्यादा डालेंगे ना कड़वा हो सकता है। तो ये देखिए मैंने तीन चम्मच करीब ऐड कर दिया और अच्छा से मिक्स करेंगे और ज़्यादा देर उसको भुनाई नहीं करेंगे, नहीं तो कड़वापन आ जाएगी। तो हल्का पानी डालेंगे, अपना पानी ना भी डाल सकते, लेकिन मैं एक चम्मच करीब पानी डाल दिया क्योंकि सरसों मसाला ऐड करने में, ऐड करने से भुनाई करने में क्या होता है कि जो कड़वापन आ जाता है कभी-कभी, तो इसलिए मैंने थोड़ा पानी ऐड कर दिया बस। और कुछ नहीं करना है, लीड को दे के ना छोड़ देंगे कुक होने के लिए तीन से चार मिनट। तो ये देखिए तीन से चार मिनट बाद हमारा ये रेसिपी बन के पूरा तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, तो है ना फ्रेंड्स बहुत ही आसान। तो लास्ट में ऐड करेंगे धनिया पत्ता। तो ये देखिए मैंने कट करके धनिया पत्ता को डाल दिया। बस गैस का फ्लेम अभी ऑफ कर देंगे। और इसमें ना गरम मसाला डालने के लिए ज़रूरत, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगेगी क्योंकि सरसों मसाला दिया है। तो ये देखिए हमारा ये जो पपैया पूरा पक चुका है, वह देखिए बॉयल हो चुका है। तो मैंने गैस का फ्लेम अभी बिल्कुल ऑफ कर दिया और चलिए सर्व करते हैं फ्रेंड्स। तो ये ले जाइए फ्रेंड्स, हमारा सरसा मसाला पपीता का रेसिपी बनके तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। तो है ना फ्रेंड्स बहुत ही आसान। आप लोगों को कैसा लगा हमारा रेसिपी कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को ना फुल वॉच करिए फ्रेंड्स, स्किप बिल्कुल भी ना करें। और ये बनाना बहुत ही आसान है, एकदम हेल्दी है, टेस्टी है। ट्राई करिए फ्रेंड्स, आप खाइए और आपका परिवार को भी खिलाइए, बहुत ही पसंद करेंगे सच में। एकदम टेस्टी और हेल्दी रेसिपी और बहुत ही आसान रेसिपी फ्रेंड्स। तो आज के लिए।